कुछ लोगों का ये मत है कि करनाटक में सीधा रामया की सरकार चल दई है लेकिन हकीकत तो ये है कि यहाँ सीधा रुपईये की सरकार चलती है ये जो सीधा रुपईया है हर चीज में सीधा रुपईया होता है तभी काम होता है आप मुझे बताएए क्या ये सीधा रुपईया वाले कल्चर चाहिए क्या आपको ये सीधा रुपईया वाले कार्णा में चाहिए क्या क्या ये सीधा रुपईया जई इंसान को न्याई मिलेगा क्या और इसलिए भाई उन्हानों ये सीधा रुपईया आप जाना चाहिए एक इमानदारी की सरकार आनी चाहिए और इसलिए अब करना तक को सीधा रुपईया का कारोबार नहीं करना तक को लोगों का आवाज सुन करने वाली लोगों का काम करने वाली सरकार चाहिए